नमस्ते दोस्तों, मैं राव चवदरी, आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टुडेंट्स एक्टिविटी बोर्ड में हर्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज 28 फरवरी, 28 फरवरी पूरे भारत देश में राष्ट्रिय विज्ञान दिवस तरीके से मनाया जाता है उन्हों ने प्रभावित किया था और इसी दिन से वह फेक्टर लागो किया गया था और इसी लिए यह दिन राष्ट्रिय विज्ञान दिवस तरीके से पूरे भारत वर्ष में मनाया जाता है अपनी स्कूल में भी स्याजी राव गायकपड प्राइमरी स्कूल नंबर 211 में भी यह दिन बड़े धुंदाम से मनाया गया विज्ञान शिक्षक द्वारा बच्चों को छोटे छोटे बालवज्यने को मार्गदर्शन किया गया और इनी मार्गदर्शन कि द्वारा बच्चों ने बहुती बढ़िया बढ़िया ऐसी कृती प्रुरुतिया अपने स्वेम छोटे छोटे हातों से बनाई है और यहाँ प्रदर्शनी यहाँ स्कूल में लगाई गी है चलो देखते हैं इने बच्चों द्वारा किस प्रकार से यह प्रदर्शनी का अकर्शन हुआ है और अपनी स्कूल में इन बच्चों ने आनंद के साथ, कुलास के साथ, हर्ष के साथ पार्टिसिपेट किया है चलो देखते हैं जो काम करे धन्य है वो बैग्यानिक परहित में जो काम करे मानव को दे सुख साथन दुनिया में रोशन नाम करे धन्य है वो बैग्यानिक परहित में जो काम करे कभी सोच कर देखा है कि अपने पूर्वज कैसे थे निर्जन बंदूफाओं में जो हर दम छुपकर रहते थे वे ही पहले खोजी थे या क्यूं कहिए जादूगर थे जिनोंने सबसे पहले आग जलाई जखमक पत्थर से दन्य है वो मैं घ्यानिक परहित में जो काम करे क्रांती घट गई दुनिया में जब हुआ पहिय का अविश्कार वाहन बनने लगे अनोखे यात्रा ने बगडी रफता धातू खोजी गई तो बनने लगे धातूओं के अउदार बरतन वाहन घर दर्वासे और धातूओं के हथिया धन्य होगे घ्यानिक परहित में जो काम करे उसी समय से अपनी इस दुनिया की चाल बदलती है वैग्यानिक जब जान गए के बिजली कैसे बनती है फिर क्या था विज्यान जगत ने एकदम उची भरी उडा बढने लगे सभी सुख साधन जीवन और हुआ आसा धन्य हो वैग्यानिक परहित में जो काम करे दन्य हो वैग्यानिक परहित में जो काम करे दन्य हो वैग्यानिक परहित में जो काम करें